Parvinder Sethi जी, अभिषेक भाई हमारे सहयोगी हैं कर्नाटक से, वो बता रहे हैं कि इंतजार कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे कि इंतजार हो गई, इंतहा मतलब समझ रहे हैं कि अब बहुत हो गया, कुछ मुद्दा आ नहीं रहा है और बीजेपी को अब ऐसे लग रहा है बैठे बैठे लड्डू मिल गया है। कर्नाटक में बीजेपी जश्न मना रही है।
देखिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरी बात पूरी होने दें। कोई व्यक्ति बजरंग दल से है, कोई बीजेपी से है, कोई कांग्रेस से है, लेकिन हम परस्पर मित्र हैं। हम अलग पार्टी में हैं, हमारी विचारधारा अलग है। कभी हमें जात के नाम पे, कभी प्रांत के नाम पे, कभी हिंदू मुसलमान के नाम से, कभी रिलीजियस सेंटिमेंट्स के नाम से बांटा जाता है। हमारे रिश्ते राजनीतिक पार्टियां तय नहीं करेंगी। आप अगर चुनाव में जाते हैं, आप मैनिफेस्टो में वादे करते हैं कि जनता को आप क्या बेनिफिट देंगे। अगर आप उन पूरे संसार के अंदर जो चुनाव होता है मैनिफेस्टो में किए गए वादों के ऊपर होता है।
नुकसान हो रहा है कि नहीं कांग्रेस को, आपको क्या लगता है? ये पूरे देश में कर्नाटक का मुद्दा क्यों आखिर चर्चा में आ गया कि बजरंग बली को ताले के अंदर रखना चाहते हैं? ये बताइए, आप पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं भाई, ये समझाइए।
बजरंग बली को बांटने का प्रयास मत कीजिए, बजरंग बली सबके हैं। ये बजरंग दल एक राजनीतिक पार्टी है या रिलीजियस पार्टी है, उसके बारे में बात करी गई है। लेकिन आप में इतना उन्माद क्यों है? आपने कांग्रेस को चुनाव लड़ने से पहले ही जिता दिया, आपने ये तय कर दिया कि वो कांग्रेस पार्टी जीतेगी और बैन कर देगी। ये क्या?